नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के इस एनालिसिस वीडियो में। तो आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं bse ltd के ऊपर, साथ ही साथ जीएनएफसी और बलरामपुर चीनी के ऊपर भी आपको यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं। सभी के सभी तीनों के तीनों स्टॉक में एक बहुत अच्छा ब्रेकआउट आया है, साथ ही साथ आपको और यहाँ पे न्यूज भी है, बोनस इशू भी है, तो सभी चीज़ों को हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो आप लोग जो है वीडियो को ध्यान से देखिएगा, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, जिससे आपको भी सभी चीज़ें समझ में आएंगी। और अगर आपके पास स्टॉक्स ऑलरेडी है या फिर आप लोग इस स्टॉक में पोजीशन बनाना चाहते हैं तो भी आपके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। साथ ही साथ हम लोग बहुत सारी बातें टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर भी करने वाले हैं, तो ये वीडियो में आपको बहुत कुछ टेक्निकल एनालिसिस भी सीखने को मिलेगा, तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और अगर वीडियो पसंद आता है, एनालिसिस अच्छा लगता है, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए अब जो है हम लोग यहाँ पे आपको चलते हैं मनी कंट्रोल के साइट पे। अगर यहाँ पे देखेंगे तो bse ने आपको यहाँ पे 8 फरवरी को बोनस इशू किया था, टू इज टू वन में ये बोनस आपको यहाँ पे मिलने वाला है, लेकिन यहाँ पे इसका रिकॉर्ड डेट जो है आपको अनाउंस नहीं हुआ था। तो यहाँ पे रिकॉर्ड डेट जो है आपको आ चुका है, लेकिन अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो मनी कंट्रोल में अभी तक यहाँ पे अपडेट नहीं हुआ है, लेकिन ये रिकॉर्ड डेट आपको आ चुका है। ट्वेंटी थर्ड मार्च जो है वो आपको यहाँ पे रिकॉर्ड डेट होने वाला है। तो रिकॉर्ड डेट से पहले अगर आप ये लेते हैं 22 मार्च जो है वो आपको रिकॉर्ड डेट है यहाँ पे, अगर 22 मार्च से पहले आप ले लेते हैं तो आप भी इस बोनस के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। लेकिन याद रहे आपको यहाँ पे 21 मार्च तक पोजीशन बना लेना होगा, क्योंकि अब इंडिया में T plus one trading session का आपको सेटलमेंट चलता है, तो इसलिए आपको एटलीस्ट 21 मार्च तक जो है यहाँ पे पोजीशन बनाना होगा, तभी आपको बोनस मिलेगा, नहीं तो आपको यहाँ पे बोनस नहीं मिलने वाला है। तो जितने भी लोग बोनस के लिए यहाँ पे आपको पोजीशन बनाने वाले हैं वो लोग यहाँ पे कोशिश करें जो आपको 20 मार्च से पहले ही पोजीशन बना ले सेफ साइड रहने के लिए, जिससे कि आप बोनस के लिए यहाँ पे एलिजिबल हो जाएंगे और दो शेयर पे एक शेयर आपको यहाँ पे बोनस मिलने वाला है। अब अगर हम लोग बात करते हैं आपको टेक्निकली इस स्टॉक में क्या हो रहा है, तो टेक्निकली अगर हम देखेंगे तो इस स्टॉक में बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट आया है, एक बहुत अच्छे कंसोलिडेशन के बाद ये ब्रेकआउट आया है। अगर इस लेवल पे हम लोग ध्यान से देखेंगे तो ये लेवल जो है आपको आज ब्रेक हो चुका है, अपने ऑल टाइम हाई पे स्टॉक जो है आपको अभी करंटली यहाँ पे ट्रेड कर रहा है, मार्केट ओपन है। अगर यहाँ पे हम लोग देखेंगे तो 2021 के दिसंबर में यहाँ पे आपको हाई लगा था और वो हाई आपको ऑलमोस्ट वन, वन ईयर के बाद, one year and two month के बाद ये ब्रेकआउट हो रहा है। बहुत अच्छा कंसोलिडेशन हुआ है, एक साल तक आपको इसी रेंज में ये स्टॉक कंसोलिडेट किया था। यहाँ पे अगर देखेंगे तो एक अच्छे कंसोलिडेशन में ये स्टॉक था, उसके बाद फाइनली इस मंथ में यहाँ पे ब्रेकआउट हो रहा है इस वीक में, और बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट यहाँ पे हम लोगों को देखने को मिल रहा है। अगर डेली चार्ट में भी हम लोग यहाँ पे बात करेंगे, डेली चार्ट में भी यहाँ पे क्लियरली हम लोगों को ब्रेकआउट दिख रहा है, तो बहुत अच्छा आपको यहाँ पे क्लियरली एक चैनल पैटर्न का ब्रेकआउट दिख रहा है।
आने वाले दिनों में इस स्टॉक में और आपको यहाँ पे तेजी हो सकती है। स्टॉक का मोनोपोली है अपने सेक्टर में, तो इसलिए जो है यहाँ पे आपको इस स्टॉक में और भी ज़्यादा तेजी आने की उम्मीद है। साथ ही साथ अगर हम लोग यहाँ पे टेक्निकली भी देखेंगे तो टेक्निकली भी आपको यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है स्टॉक का। अगर हम लोग यहाँ पे ग्राफ देखेंगे तो यहाँ पे स्टॉक जब से लिस्ट हुआ है आपको 2020 में कोरोना के टाइम पे 250 रुपीज के अराउंड स्टॉक वहाँ पे ट्रेड कर रहा था। करंटली आपको यहाँ पे 2400 के पास ट्रेड कर रहा है, तो ऑलमोस्ट जो है यहाँ पे आपको 10 टाइम्स का रिटर्न बना के दे चुका है ये स्टॉक। तो बहुत ही अच्छा ये स्टॉक आपको दिख रहा है। तो जो लोग फिर से फ्रेश पोजीशन यहाँ पे बनाना चाहते हैं, बहुत ही अच्छे जगह पे है, एक अच्छा ब्रेकआउट आया है, आप लोग यहाँ पे बिल्कुल बना सकते हैं। स्टॉप लॉस आपका डीप होने वाला है, 1800 के नीचे होगा, लेकिन यहाँ पे आपको टारगेट भी बहुत बड़ा मिलने वाला है, 1200 टू 1500 पॉइंट का आपका मिनिमम टारगेट होगा, तो आपको यहाँ पे 3000 टू 4000 के लिए देखना चाहिए। तो इसलिए इस स्टॉक में आप लोग जरूर पोजीशन बना सकते हैं। यहाँ पे एक अच्छा ब्रेकआउट आया है, बहुत ही अच्छे कंसोलिडेशन लेवल के बाद ये ब्रेकआउट आया है। स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है, तो आने वाले दिनों में इस स्टॉक में और अच्छी तेजी हो सकती है। सेकेंड स्टॉक की अगर हम लोग बात करें तो इस स्टॉक में भी आपको कंटिन्यू यहाँ पे भी आपको हाइप लग रहे हैं, कंटिन्यू यहाँ पे भी ब्रेकआउट आ रहा है। ये स्टॉक भी अपने ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है। लास्ट मंथ इसने बहुत अच्छा एक ब्रेकआउट दिया था। यहाँ पे अगर देखेंगे तो अपने ऑल टाइम हाई के ऊपर 550 के ऊपर इसने ब्रेकआउट देके क्लोज किया था। और इस मंथ में अगर देखेंगे तो ऑलरेडी आपको seven to eight trading session में ये stock almost last, last month के ब्रेकआउट से यहाँ पे आपको मोर देन 80 पॉइंट का रैली यहाँ पे ऑलरेडी कर चुका है, तो बहुत ही अच्छे लेवल पे है। अगर हम लोग वीकली चार्ट में भी देखेंगे तो इस स्टॉक में भी कंटिन्यू आपको एक अच्छा मूवमेंट हो रहा है। तो जो लोग यहाँ पे भी पोजीशन बनाना चाहते हैं वो लोग यहाँ पे भी बना सकते हैं। स्टॉक में आपको बहुत अच्छा स्ट्रक्चरल ब्रेकआउट है, कंटिन्यू एक अच्छा आपको यहाँ पे हाई बनाते हुए जा रहा है। तो जो लोग यहाँ पे जीएनएफसी में आपको बनाना चाहते हैं पोजीशन, जीएनएफसी में भी बिल्कुल बना सकते हैं। ये भी बहुत अच्छे लेवल पे स्टॉक है, एक अच्छा ब्रेकआउट दिया है। तो आप अगर इस स्टॉक में नीचे के लेवल से बने हुए हैं तो आप यहाँ पे कंटिन्यू होल्ड करके रख सकते हैं, लेकिन जो लोग यहाँ पे फ्रेश पोजीशन बनाना चाहते हैं वो लोग भी यहाँ पे फ्रेश पोजीशन बना सकते हैं। अब बात अगर हम लोग करें बलरामपुर चीनी की, तो बलरामपुर चीनी के भी वीकली स्टॉक में एक अच्छा ब्रेकआउट आता हुआ यहाँ पे हम लोगों को दिख रहा है। 450 के लेवल के ऊपर इस स्टॉक में भी एक अच्छा यहाँ पे आपको कंसोलिडेशन हुआ था, इस लेवल के अराउंड एक कंसोलिडेशन हुआ, फिर से स्टॉक 350 के ऊपर आपको रैली करना स्टार्ट किया, यहाँ 450 तक रैली किया, वापस से आपको रिट्रेसमेंट हुआ है और फिर जो है अपने हाई के अराउंड ट्रेड कर रहा है। एक बार अगर ये अपने हाई के अराउंड इस लेवल, इस वीक अगर ये इस लेवल को क्रॉस कर जाता है, अगर ये अपने हाई को इस वीक क्रॉस कर जाता है 461 के ऊपर एक अच्छा एंट्री पॉइंट हम लोग यहाँ पे बना सकते हैं। वेट कीजिए 461 के ऊपर जो है यहाँ पे डेली कैंडल को एक बार क्लोज होने दीजिए। अगर इस लेवल के ऊपर डेली कैंडल क्लोज हो जाता है तो फिर यहाँ पे आप जो है एक अच्छा पोजीशन बना सकते हैं, आपको बहुत अच्छा एक स्विंग ट्रेडिंग का अपॉर्चुनिटी मिल जाएगा। साथ ही साथ जो लोग भी शुगर सेक्टर में अपना पोजीशन बनाना चाहते हैं उन सभी के लिए ये स्टॉक आपको बहुत अच्छा है। अगर यहाँ पे हम लोग ग्राफ टेक्निकली भी देखेंगे तो स्टॉक आपको कंटिन्यूअस जो है एक अप ट्रेंड में दिख रहा है। यहाँ पे अगर देखेंगे तो कंटिन्यूअस एक अप ट्रेंड में है, स्टॉक ने बहुत अच्छा आपको रैली यहाँ पे बना के दिया है, बहुत अच्छा पैसा भी बना के यहाँ पे दिया है। ऑलमोस्ट थ्री टू फोर टाइम्स आपको हो चुका है कोरोना के लो से, और साथ ही साथ वापस से एक अच्छे ब्रेकडाउन, एक अच्छे कंसोलिडेशन लेवल को ये ब्रेकआउट करने वाला है। तो इस स्टॉक को भी अपने वॉच लिस्ट में रखना चाहिए, यहाँ पे भी आपको एक अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों ने सभी लेवल्स को नोट डाउन कर लिया होगा। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। धन्यवाद।